नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel diversify India पर आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम WordPress के Gallery Block के बारे में जानेंगे कि इस ब्लॉक को कैसे यूज करते हैं। तो इसके लिए हमें ये जो प्लस icon दिख रहा है इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर मीडिया नाम का जो सेक्शन है यहाँ पे हमें यह Gallery नाम का ब्लॉक मिल जाता है। तो इस पर आपको क्लिक करना होगा और आप Upload भी कर सकते हैं इमेजेस को या फिर Media Library का भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम इस केस में Media Library का यूज़ करेंगे क्योंकि Upload करने का प्रोसेस वैसा ही है होगा जैसा हमने इमेज ब्लॉक में इमेजेस को Upload किया था। तो अब हम Media Library का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर आपको सिर्फ इमेजेस को सिलेक्ट करना है इस तरीके से। आप मल्टीपल इमेजेस सिलेक्ट कर सकते हैं Gallery के लिए। ये देखिए, तो यहाँ पर आपको इस कोने में देखिए, यहाँ पर आपको ये मार्क दिखाई दे रहा है, करेक्ट का मार्क। तो यहाँ पर आपको जब होवर करते हैं तब माइनस का मार्क दिखता है। अगर इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये जो फोटो हमने सिलेक्ट किया है वो इस सिलेक्शन से रिमूव हो जाएगा। ये देखिए, तो ये फोटोज अभी रिमूव हो रहे हैं सिलेक्शन से हमारे। तो इस तरीके से आप मल्टीपल फोटोज को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इन तीन फोटोज को सिलेक्ट करूँगा और क्रिएट अ न्यू Gallery इस बटन पर आपको क्लिक करना है उसके बाद, या फिर आप Upload भी कर सकते हैं नए फा, फाइल्स यहाँ से। तो एक बार सिलेक्ट हो गए आपके फाइल्स, उसके बाद आपको क्रिएट न्यू Gallery पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको कुछ इस तरीके का मेनू दिखाई देगा। तो यहाँ पर आप कैप्शन दे सकते हैं जो भी आपको देना है वो, मतलब किसी इमेज का अगर कैप्शन मिसिंग होगा तो आप यहाँ से उसे दे सकते हैं या फिर चेंज चेंज भी कर सकते हैं। जो पहले का कैप्शन होगा वो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आपको इंसर्ट Gallery इस बटन पर क्लिक करना होगा। तो इस पर क्लिक करते ही ऐसे हमें इमेजेस दिखाई देंगे। ये Gallery के फॉर्म में दिखाई देते हैं इमेजेस। तो ये हमारी इमेजेस के Gallery हम डिस्प्ले कर सकते हैं हमारे WordPress के website पर। तो इसके बाद हम सेटिंग्स देखेंगे। तो ये देखिए, ये स्पेसिफिक इमेज के लिए एक एक सेटिंग्स मिलते हैं हमें। ये Gallery मतलब एक इमेजेस का ग्रुप होता है, इमेज ब्लॉक्स जो होते हैं उनका एक ग्रुप होता है Gallery का ब्लॉक। तो ये सारे सेटिंग्स हमने इमेज के ब्लॉक में कवर किए थे, वो आप वीडियो देख लीजिए इमेज ब्लॉक का। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है सिलेक्ट पेरेंट ब्लॉक का। तो इसका पेरेंट ब्लॉक जो है इन इमेजेस का वो है Gallery का ब्लॉक। तो यहाँ पर हमें columns को सेट करने का ऑप्शन मिलता है। तो क्योंकि हमने तीन इमेजेस को ही सिलेक्ट किया था इसलिए मैक्सिमम columns हमें तीन ही दिखा रहे हैं। ये देखिए, इसके आगे बढ़ नहीं रहा है नंबर, क्योंकि हमने मैक्सिमम मतलब इमेजेस तीन ही सिलेक्ट किए हैं इसलिए मैक्सिमम नंबर भी तीन दिखाई दे रहा है। अगर हमारे पास चार इमेजेस होते हैं तो यहाँ पर जो नंबर होता है एक Gallery के ब्लॉक के लिए वो चार होता है।
उसके बाद रिजोल्यूशन क्या रखना है वो यहाँ से हम सेट कर सकते हैं। तो मतलब हमारे जो भी इमेजेस डिस्प्ले होंगे उनका रिजोल्यूशन क्या होना चाहिए। तो अगर आपको बैंडविड्थ सेव करनी है तो आप मीडियम पर रख सकते हैं, या फिर आपका जो ओरिजिनल साइज है फुल साइज उसे भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं तो फुल साइज ही रखना प्रीफर करूँगा ओरिजिनल इमेज। उसके बाद लिंक टू, तो लिंक टू में हम इन, इन इमेजेस को कहाँ पर लिंक करना चाहते हैं वो हमें यहाँ पर बताना पड़ता है, उनके अटैचमेंट पेज पर कि उनके मीडिया फाइल पर, या फिर कहीं पे लिंक देने की ज़रूरत नहीं है, ये भी यहाँ पर ऑप्शन मिलता है। तो आप क्या कीजिए, मीडिया फाइल सिलेक्ट कीजिए, लिंक टू मीडिया फाइल्स। तो जिस भी इमेज पर क्लिक किया जाएगा वो इमेज ओपन हो जाएगी नए टैब में। तो इसका मैं डेमो आपको दिखाता हूँ, इसे मैं अपडेट करता हूँ। अभी व्यू पोस्ट करेंगे तो अगर मैं इस इमेज पर क्लिक करूँगा इस तरीके से, तो ये देखिए, तो ये मीडिया फाइल का यूआरएल ओपन हो गया है। तो इस तरीके से हम इस इमेज पर क्लिक करके डायरेक्ट मीडिया फाइल पर जा सकते हैं। उसके बाद दूसरा ऑप्शन जो होता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। फिर से पोस्ट में जाऊँ जाएंगे हम, यहाँ पर एडिट करेंगे। तो ये जो इमेज है इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ Gallery को, और यहाँ पर मीडिया फाइल था, इसके अलावा अभी अटैचमेंट पेज का ऑप्शन मिलता है, वो हमें सिलेक्ट नहीं करना है, ये हमें कभी भी सिलेक्ट नहीं करना है। जस्ट डेमो पर्पज़ के लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कैसा होता है अटैचमेंट अटैचमेंट पोस्ट। तो व्यू पोस्ट अगर करेंगे और इस पर मैं अगर क्लिक करूँगा, ओके, तो यहाँ पर हमें फिर से मीडिया फाइल ही दिख रहा है। तो अटैचमेंट पेज हमारा कैसा होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। हमारा अटैचमेंट पेज इस तरीके का नहीं होता है, तो ये कोई शायद एक बग है wordpress में अभी तक जो फिक्स नहीं हुआ है। तो दोस्तों मैं अभी आपको अटैचमेंट पेज इस कैसे दिखते हैं वो दिखाता हूँ। तो इसके लिए मैं मीडिया में जाऊँगा, लाइब्रेरी में। तो यहाँ पर अगर हम इमेज पर क्लिक करेंगे और यहाँ नीचे जाएंगे तो हमें वो अटैचमेंट पेज का ऑप्शन मिलता है। ओके, तो इन्होंने wordpress के जो नए वर्जन है 6.4 से लेके आगे वाले, उनमें शायद उन्होंने अटैचमेंट पेज का ऑप्शन निकाल दिया है। उन्होंने डायरेक्ट अभी मीडिया फाइल का ऑप्शन देना स्टार्ट किया है। तो अगर मैं एडिट मोर डिटेल्स में जाऊंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो लिंक है ये हमारे अटैचमेंट पे अटैचमेंट का जो पोस्ट होता था उसकी लिंक होती थी ये। तो उन्होंने अभी क्या किया है नए वर्जन में wordpress वालों ने कि इस लिंक को डायरेक्ट मीडिया फाइल पर रिडायरेक्ट कर दिया उन्होंने। तो मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। ये देखिए, इंस्पेक्ट करेंगे हम और यहाँ पर नेटवर्क में जाएंगे तो आप देखिए इस पर मैं क्लिक करते ही ये रिडायरेक्ट हो गया है, ये देखिए। तो ये जो मेरी मीडिया फाइल है उसी के नाम से एक मीडिया अटैचमेंट पोस्ट भी क्रिएट होती है हमारे WordPress में। तो अभी नए वर्जन्स में क्या किया जा रहा है कि इसको ये देखिए 301 मूव परमानेंटली, तो डायरेक्ट रिडायरेक्ट किया जा रहा है इस मीडिया फाइल पर, ये देखिए। तो ये पुराने वर्जन्स में आप इसको देख सकते थे। अगर आपके पास 6.3 वर्जन है तो आपको ये अटैचमेंट पेजेस क्या होते थे वो आपको पता चलेगा। तो अब हम फिर से हमारे पोस्ट में जाएंगे और हमारा आगे का ट्यूटोरियल कंप्लीट करते हैं Gallery का। तो हम पेरेंट ब्लॉक को सिलेक्ट करेंगे तो Gallery में जाएंगे और यहाँ पर और भी ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि crop image टू फिट। तो इमेज को crop कर सकते हैं फिट करने के लिए। ये देखिए, अगर डिसेबल कर दिया है तो ये इमेज फिट नहीं बैठती है, ये देखिए आधी हो गई। तो इसको ऑन कर दीजिए, ये देखिए इस तरीके से फिट हो जाएगी स्ट्रेच वगैरह होके। और ऑर्डर को रैंडमाइज कर सकते हैं आप, Gallery का जो ऑर्डर होता है ये इमेजेस को दिखाने का, उसको रैंडमाइज कर सकते हैं। उसके बाद open images in new tab करना है कि नहीं वो पूछा जाता है। अगर क्लिक करेंगे तो इस इमेज पर क्लिक करने पर वो इमेज एक नए टैब में ओपन हो जाएगी। उसके बाद जो नॉर्मल ऑप्शंस है वही है जो हमने पिछले वीडियो में कवर किए थे Gutenberg Block editor के, वही ऑप्शंस यहाँ पर मिलते हैं हमें। और बैकग्राउंड कलर देने को मिलता है यहाँ पर हमें इस तरीके से इमेज, इमेज के इस Gallery Block को, और ब्लॉक पेसिंग भी दे सकते हैं। सो ये नॉर्मली ऑप्शंस है, सारे ब्लॉक्स में हमें मिलते हैं, वही हमारे इस Gallery Block में भी हमें मिलते हैं। और एक Gallery Block से रिलेटेड एक स्पेशल ऑप्शन हमें मिलता है, वो है ऐड का। तो यहाँ से हम और भी इमेजेस को यहाँ से ऐड कर सकते हैं इस तरीके से। ये देखिए, तो मैंने और दो, दो इमेजेस को ऐड किया है। उसके बाद आपको ऐड टू Gallery बटन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद फिर से अपडेट Gallery नाम का बटन है, उस पर आपको क्लिक करना होगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि हमारी Gallery अपडेट हो चुकी है। अभी हमको फाइव इमेजेस यहाँ पर Gallery में दिखाई दे रहे हैं। और अगर मैं सिलेक्ट पेरेंट ब्लॉक करूँगा तो आप देख सकते हैं अभी columns की नंबर देखिए, अभी फाइव columns भी हम ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, पिछली बार हम सिर्फ मैक्सिमम थ्री दिखाई दे रहा था, अभी मैक्सिमम फाइव नंबर दिखाई दे रहा है। तो ये इमेज जितने हम ऐड करते हैं Gallery में, उतना वो मैक्सिमम नंबर हमको चूज करने के लिए हमें WordPress अलाउ करता है। उससे ज़्यादा हम इमेजेस को सिलेक्ट नहीं कर सकते। तो मैं थ्री करूँगा और इस पोस्ट को अपडेट करूँगा। तो अगर आपको हमारा ये Gallery Block का ट्यूटोरियल अच्छा लगा है तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इन वीडियोस को आपके फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।